तुलसी की लकडी के बारह अचुक उपाए, जो आपको कोई नहीं बताएगा, एक सूखी हुई तुलसी की साथ छोटी-छोटी लकडिया इकठा कर लें, इसके बाद उन सातों लकडियों को एक साथ सूच से बांध दें, इसके बाद उन्हें घी से भरी में कटोरी में दें, फिर एक दीपक में रखकर इसे भगवान विश्नु जी के सामने जला दें, ऐसा करने से वे अती प्रसन्न होंगे, यह उपाए आप एक आजशी या किसी भी महीने की कृष्ण या शुकल पक्ष की त्रयोजशी तिथी के दिन करें, तो काफी लाभदायक होगा, दो तुलसी की साथ सुखी हुई लकडियों को एक साथ सूट से अच्छी तरीके से बांध ले, सूट ना हो तो आप सफेद धागा भी ले सकते हैं, इसके बाद सब्ताह में एक बार इन लकडियों को गंगाजल में डूबो कर अपने पूरे घर में छिड़काव करे, इस उपा पर रख देने से माता लक्षमी प्रसन होती है, इसके साथ ही आपके घर या बिजनेस में जो पैसों की तंगी का सामना कर रहे, वो सब दूर हो जाएगा, चार, तुलसी की मंजरी का उपाय, ऐसा माना जाता है, कि तुलसी के पौधे में मंजरी का निकलना बहुत शुब हो वहीं अगर गंगाजल में तुलसी की मंजरी डाल कर घर की उत्तर दिशा में रख दिया जाए, और नियमित रूप से इस जल को पूरे घर में अच्छी तरीके से छिड़काव किया जाए, तो इससे आपकी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी, पांच, बहुत से लोगों के कुंडली में दोश रहता है, अगर आपके साथ भी ऐसा है, या फिर कोई ग्रह दोश है, तो एक लाल रंग के कपड़े में सुखी हुई तुलसी के जड़को रख ले, और इसे गले या फिर बाजू में पहन ले, इस उपाय को करने से आपकी कुंडली में या फिर ग्रहों में जो दोश रहता है, वो समाप्थ होने लगता है, छे, सुखी तुलसी के पत्ते का उपाय, जोतिश के अनुसार जो तुलसी के थोड़ी सी सुखी पत्तिया लेकर उन्हें एक साफ लाल रंग के कपड़े में बांध ले, और अपने तिजोरिया धन रखने वाले स्थान पर रख दें, इस उपाय को करने से माता लक्षमी की क्रिपा आप पर बनी रहती है, और व्यक्ति को हर तरह की आर्थिक उन्नती में लाभ मिलती है, साथ एक तुलसी के पत्ते का उपाय, हमारे जोतिश शास्त्रों के अनुसार अगर आपके हस्ते खिलते घर की शांती चली गई है, तो तुलसी के चार-पांच पत्ते लेकर उसे अच्छी तरीके से धोकर पीटल के एक लोटे में साफ जल भरकर उसमें डाल दें, इसके बाद नियमित रूप से नहाने के बाद अपने घर के दरवाजे पर इस जल का छिड़काव करने से आपके घर से नकारात्मक उर्जा हमेशा के लिए दूर हो जाती हैं, और घर में सुख शांती बनी रहती हैं, आठ जो तुलसी का पौधा सुख गया हो उसका जड़ निकाल लें, इसके बाद इन्हें अच्छी तरीके से पानी से धोले और फिर इसे किसी साफ सुथरे कपड़े में रखकर अपने घ के प्रवेश द्वार पे टांग दे, इस उपाय को करने से माता लक्ष्मी के साथ भगवान विश्नुजी की भी असीन कृपा प्राप्थ होती हैं, साथ ही आपके घर में सकारात्मक उर्जा का प्रवेश होता हैं, नौ तुलसी के लकड़ी से स्नान, हमारे शास्त्र और प इससे नकरात्मक उर्जा दूर होती है, और साथ ही सकरात्मक उर्जा का संचार होता है, तुलसी की लकड़ी को नहाने के पानी में डालने से व्यक्ती भागयशाली बनते जाता है, और उसके राह में आने वाली हरचने दूर होने लगती है, हमारे शास्त्रों के अनुसार अगर हम तुलसी की लकडी को पानी में डाल कर स्नान करें तो इससे मानसिक शांती मिलती है और सभी तरह का तनाव दूर हो जाता है। इसके लिए आपको तुलसी की लकडी को नहाने वाले पानी में थोड़ी देर डाल कर छोड़ दें। अब इस तुलसी की लकडी को पानी से बाहर निकाल कर किसी साफ सुथरी जगहे पर रख दे और इस पानी से आप अच्छी तरह से स्नान कर लें। इस बात का ध्यान रहे की पानी में इस्तिमाल की गई तुलसी की लकडी को कभी भी बातरूम में न छोड़े, क्योंकि ऐसा करने से वह अपवित्र हो जाता है। तुलसी की लकडी से नहाने वाला यह उपाय आप किसी भी अमावस्या के दिन कर सकते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति अमावस्या के दिन यह उपाय करता है तो उसका सोया हुआ भाग्य भी चमक जाता है। यह उपाय आपको हर एक शेत्र में सफलता प्रदान करता है, जिससे जीवन भर आपको धंधाने की कमी नहीं होती। दस मानसिक तनाव दूर करने के उपाय तुलसी की सुखी हुई लकडी लेकर उसे अच्छी तरीके से घिसकर उसका चंदन बना लें। पत्नी भी अपने पती के सीधे हाथ में बांध दे। ऐसा करने से आपका वैवाहिक जीवन की समस्याएं समाप्त होने लगती हैं और पती-पत्नी के बीच प्रेम बढ़ते जाता है। 12. तुलसी का पौधा सुखना. अगर आपके घर की तुलसी का पौधा अचानक से सुख जाएं, तो यह इस बात का संकेट देता है कि घर में कोई संकट आने वाला है। लेकिन कई बार ऐसा देखा गया है कि तुलसी के पौधे की सुखने की कोई वज़य नहीं होती, बलकि यह मौसम के कारण भी ऐसा हो सकता है। ऐसा खा जाता है कि सुखी हुई तुलसी का पौधा भी अपनी पवित्रता बनाए रखता है। लेकिन सुखे पौधे को घर से बाहर कर देने की ही सलाह दी जाती है। अगर कोई तुलसी का पौधा सुख जाता है, तो इसे आप जड़ सहित उठाकर किसी भी पवित्र नदी या तालाब में विसर्जित कर दे। इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि तुलसी के सुखे हुए पौधे को कभी भी रविवार के दिन नहीं चुना चाहिए। अगर आपका तुलसी का पौधा सुख गया है और आप नया पौधा लगाना चाहते हैं, तो आप इसे गुरुवार के दीन ही लगाएं। क्यूंकि इस दिन तुलसी का पौधा लगाने से भगवान विश्नु की कृपा प्राप्त होती हैं, तो उम्मीद है इस वीडियो में बताई गई सभी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे दूसरों के साथ भी शेयर करें, ताकि ऐसी ही वीडियो हम हमेशा आपके लिए ला सकें।